नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके सामने वह एक्सक्लूसिव जानकारी शेयर करेंगे जो 27 फरवरी के दिन हमारे शेर, देश के जिंदा दिल विंग कमांडर अभिनंदन वर्तमान ने दिखाई थी। और दोस्तों, मैं ये गारंटी लेता हूँ कि इस जानकारी के बाद आप अभिनंदन को शेर ही नहीं बल्कि बब्बर शेर कहेंगे और आपका सीना गर्व से चौड़ा हो जाएगा। दोस्तों, मैं आपको बताऊँगा कि उस दिन करीब 15 मिनट में ही हमारे इस बहादुर पायलट के साथ दूसरे पायलट्स ने भी क्या जलवे दिखाए थे। दोस्तों, भारत और पाकिस्तान के बीच उस वक्त तनाव बढ़ गया था जब भारतीय वायुसेना यानी IAF ने पाकिस्तान के बालाकोट में जैश-ए-मोहम्मद के शिविरों को निशाना बनाया था और इसके जवाब में पाकिस्तानी वायुसेना PAF ने भारतीय हवाई क्षेत्र को भेदने की नाकाम कोशिश की थी और भारतीय सैन्य प्रतिष्ठानों को निशाना बनाना चाहा था। लेकिन हमारे सजग और पराक्रमी जवानों ने वीरता की वो मिसाल कायम की जो इतिहास बन गई। तो सुनिए दोस्तों, उस दिन का एक एक मिनट का विवरण। 27 फरवरी 2019 सुबह के नौ बजकर बावन मिनट पाकिस्तान के 10 F-16 jet विमानों ने पाकिस्तान के तीन एयरबेसों से उड़ान भरी, जिसका पता भारतीय रडार नेत्र और नॉर्दर्न एयर कमांड को लग जाता है। और ये F-16 विमान तीन समूह में आते हैं, लेकिन पाकिस्तान के कब्जे वाले यानी पीओ के पास आकर ये एक जगह इकट्ठे हो जाते हैं। दोस्तों, नौ बजकर चौवन मिनट पर जब भारत को इसकी सूचना मिलती है कि पाकिस्तान के 10 F-16 विमान देश की ओर बढ़ रहे हैं, उसके बाद भारत के दो MiG 21 जेट्स और चार सुखोई इस हमले से निपटने के लिए अलर्ट हो जाते हैं। नौ बजकर अट्ठावन मिनट पर भारत द्वारा पाकिस्तान सेना के फाइटर जेट्स को पहले चेतावनी दी गई। उन्हें चेतावनी दी कि वो भारतीय क्षेत्र का अतिक्रमण कर रहे हैं और उन्हें तुरंत इसको खाली कर देना चाहिए। नौ बजकर अट्ठावन मिनट के बाद दूसरी चेतावनी नौ बजकर उनसठ मिनट पर दी गई IFAC protocol के तहत पाकिस्तानी वायुसेना की तरफ से कोई जवाब नहीं मिला। इसके बाद 10 बजे पाकिस्तान के 10 F-16 jet विमान एक झुंड बनाते हैं, जो दोस्तों सामरिक रूप से अटैक करने के लिए एक प्रक्रिया होती है, यानी ये विमान अटैक करने की तैयारी कर रहे होते हैं। इसके अगले ही मिनट यानी दस बजकर एक मिनट पर भारत की सतह से हवा में मार करने वाली तोपें और भारत के सुखोई और मिग फाइटर जेट्स अपने युद्ध कौशल और वीरता से पाकिस्तान के नौ F-16 विमानों को वापस जाने पर मजबूर कर देते हैं। दोस्तों, पाकिस्तान के विमान उस वक्त तक भारतीय हवाई क्षेत्र में सिर्फ एक किलोमीटर अंदर ही आए थे, लेकिन भारतीय सेना के पराक्रम के सामने नौ विमान वापस लौट जाते हैं। लेकिन दस बजकर दो मिनट पर पाकिस्तान का एक F-16 विमान अंदर घुसने की कोशिश करता है और वो ब्रिगेड मुख्यालय के तेल भंडारण से थोड़ी ही दूर रह जाता है, यानी तेल भंडार को नष्ट कर सकता था पाकिस्तान का ये विमान, क्योंकि वहां से उस तेल भंडार की दूरी केवल तीन किलोमीटर ही बची थी। दोस्तों, दस बजकर तीन मिनट पर जब एक पाकिस्तानी F-16 विमान थोड़ा अंदर आ गया तो एक MiG 21 बाइसन, और आपको ये बताने की जरूरत नहीं इस मिग को कौन उड़ा रहा था, बिल्कुल हमारे विंग कमांडर अभिनंदन वर्धमान, और एक वायुसेना का सुखोई विमान इस पाकिस्तानी विमान के साथ डॉग फाइट करने लगे।
MiG 21 F16 के सामने आ गया और सुखोई इसके पीछे। इसके बाद सुखोई की फायरिंग से पाकिस्तानी F16 ने विंग ओवर किया, यानी एकदम सीधे ऊपर जाकर वापस अपने क्षेत्र की ओर मुड़ गया। जब पाकिस्तानी विमान अपने क्षेत्र में जाने लगा तो दस बजकर चार मिनट पर सुखोई वापस आ गया और अपनी सेना के तेल स्टोरेज के ऊपर मंडराने लगा। लेकिन दोस्तों, इसके बाद भी MiG 21 बाइसन का पायलट यानी विंग कमांडर अभिनंदन लगातार इस पाकिस्तानी F16 विमान का पीछा करता रहा। अभिनंदन ने पाकिस्तानी F-16 के साथ लॉक इन पोजीशन रखी ताकि वो अपनी R seventy three air to air missile को चला सके। दोस्तों, यहाँ मैं आपको बताना चाहूँगा कि अभिनंदन चाहते तो वहाँ से वापस लौट सकते थे क्योंकि पाकिस्तानी विमान चला गया था, लेकिन इस भारतीय वीर ने ऐसा नहीं किया क्योंकि अगर वो ऐसा करते तो उनकी मिसाइल पाकिस्तानी F-16 को नहीं मार पाती, वो बेकार चली जाती। लेकिन इसके बाद भी अभिनंदन F-16 का पीछा करते रहे पाकिस्तानी सीमा में जाने के बाद भी, और उन्होंने पाकिस्तानी क्षेत्र में जाकर F-16 को निशाना बनाया अपनी आर सेवेंटी थ्री मिसाइल से। अभिनंदन ने दोस्तों पाकिस्तानी क्षेत्र में दस बजकर आठ मिनट पर आर सेवेंटी थ्री मिसाइल दाग दी पाकिस्तानी F-16 पर। लेकिन मिसाइल दागने के बाद विंग कमांडर अभिनंदन को एक बहुत ही युद्ध कुशल कार्य करना पड़ा, जिसको हाई जी बैरल रोल कहते हैं, क्योंकि उस वक्त वो पाकिस्तानी सीमा में था। पाकिस्तानी सीमा में होने की वजह से वो पाकिस्तान की सरफेस पर स्थित मिसाइल्स और दूसरे हवाई जहाजों पर तैनात मिसाइल्स की चपेट में आ जाता, इसलिए उसने हाई जी बैरल आउट किया। लेकिन इसी दौरान उनके विमान को एक मिसाइल ने अटैक कर दिया और इसीलिए इस भारतीय वीर को पैराशूट के जरिए इजेक्ट करना पड़ा। और उसके बाद का घटनाक्रम दोस्तों आपको पता ही है। इजेक्ट करने के बाद उसको काफी चोटें आई, लेकिन भारत के दबाव के बाद पाकिस्तान को हमारे शेर विंग कमांडर को पूरे सम्मान के साथ हमको सौंपना पड़ा। हालांकि इस दौरान उनको काफी मानसिक उत्पीड़न झेलना पड़ा। तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसे लगी हमें कमेंट कर कर जरूर बताना, साथ ही ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करना, ताकि दोस्तों हर हिंदुस्तानी को, हर भारतीय को, हर इंडियंस को अपने सूरवीर सैनिकों की बहादुरी का पता चले और ये भी पता चले कि कितनी विकट परिस्थितियों में वो देश की सेवा कर रहे हैं, देश की रक्षा कर रहे हैं। साथ ही दोस्तों ये आपका ही चैनल है, इसे सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें। जय हिंद दोस्तों। दोस्तों स्पेशल खबर देश दुनिया की ताजा तरीन और एक्सक्लूसिव डेवलपमेंट को सबसे पहले आप तक पहुंचाता है, इसलिए अपडेट न्यूज के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें।